हैं टायर की नॉइस बिल्कुल ही नहीं आ पा रही है और इंजन नॉइस तो बिल्कुल नहीं है। और ब्रेकिंग की बात कर लूँ तो ब्रेकिंग भी काफ़ी इसमें इम्प्रेसिव है। Good morning guys, welcome back to the channel. तो आज हमारे साथ है Aura, जो कि Hyundai की तरफ से आती है। तो इसका मैनुअल गियरबॉक्स वाला वेरिएंट हमारे पास। तो चलिए इसको चला के देखते हैं कि कैसा है इसकी राइड क्वालिटी और क्या है इसका ड्राइविंग प्रेजेंस और क्या है इसका ड्राइविंग प्रेस कंफर्ट। तो सारी चीज़ें बताऊंगा, बने रहिएगा इस वीडियो में। तो चलिए इसको चला के देखते हैं कि कैसी है ये कार चलाने में। सीट पे तो ड्राइविंग सीट तो काफ़ी अच्छी है इसकी, कंफर्टेबल है, बैठने में काफ़ी इजी है और चलने में भी काफ़ी इजी है। अभी थोड़ा सा अच्छे रोड मिलते हैं तो मैं इसको और तेज करके आपको दिखाऊंगा। बाकी चलाने में काफ़ी अच्छी है ये कार। और बात कर लें इसके फ्रंट से, ड्राइविंग सीट से आपको बैठ के पूरा फ्रंट दिखता है। हालांकि थोड़ा सा बोनट इसका दबा हुआ है तो आपको पूरी बोनट की विजिबिलिटी यहाँ से नहीं मिलती, लेकिन रोड आपको अच्छी तरह से दिखता है। आपके सामने कौन सी गाड़ी है, कैसी है, वो सारी चीज़ें आप इजीली देख पाते हैं। और इसका मैं मैनुअल वेरिएंट चला रहा हूँ तो काफ़ी अच्छा है इसमें पंच और इंजन का परफॉर्मेंस तो काफ़ी अच्छी लग रही है इसमें। कभी मौका मिलेगा तो इसका ऑटोमेटिक वेरिएंट भी मैं आपको चला के बताऊंगा। दो हज़ार तक आर पी एम है अभी, मेरी चालीस की स्पीड है। तो आप इंजन का साउंड देख सकते हैं कि रोड तो कुछ अच्छे नहीं है मेरे पास, लेकिन फिर भी एन वी एच लेवल काफ़ी कम है, आप जो कि वीडियो में सुन पा रहे हैं। और इंजन का साउंड आपको केबिन तक नहीं मिलेगा। तो बहुत सब दिनों पहले, बहुत सालों पहले, दिनों की बात तो नहीं करूँगा, बहुत सालों पहले आपको Aura आती थी जिसका प्लेटफॉर्म काफ़ी अलग था और मॉडल और डिज़ाइन भी काफ़ी अलग थे। लेकिन अब जो Aura आई है साल दो साल से इंडियन मार्केट में, वो Aura काफ़ी अच्छी है, काफ़ी फ्यूचरिस्टिक आपको लगेगी और इसकी ड्राइविंग प्रेजेंस काफ़ी अच्छी है। और आप देख सकते हैं कि ख़राब रास्तों पे भी टायर की नॉइज़ काफ़ी कम है इसमें। कुछ इतने अच्छे रोड नहीं है यहाँ रायगढ़ में, तो टायर की नॉइज़ आपको काफ़ी कम मिलेगी। और इंजन नॉइज़ तो बिल्कुल मुझे सुनने में, जिसकी मैं पहले वाले वीडियो में बताया था, जो कि इंजन में खोल के दिखाया था, इंजन में कुछ ऊपर इंसुलेटेड नहीं था, फिर भी उसके हिसाब से एन वी एच लेवल काफ़ी कम है इसमें। और अभी मैं फोर्थ गियर में हूँ और थर्टी की स्पीड मेरी आ गई थी, बट यहीं से मैंने एक्सलेटर प्रेस किया और गाड़ी में बिल्कुल मुझे वाइब्रेशन फील नहीं हुआ इसके गियर वहीं से पिक कर लिया और ऐसा मुझे फील नहीं हुआ कि मुझे डाउन शिफ्ट जाना चाहिए। तो फोर्थ गियर में फोर्थ गियर में और थर्टी के स्पीड में गाड़ी ने मुझे ऐसा महसूस नहीं कराया कि कि मुझे डाउन शिफ्ट जाना चाहिए।
तो इसके हिसाब से गियर बॉक्स की बात कर लें तो काफ़ी अच्छा गियर बॉक्स इसमें आता है। ओवरऑल पूरी गाड़ी ही अच्छी है ये। और जिनको एक कॉम्पैक्ट सेडान चाहिए जो कि एस यू वी के तरफ नहीं जाना चाहते हैं सेडान, तो उनके लिए काफ़ी अच्छी ये कार है Aura। और अब तो इसमें काफ़ी अच्छे अच्छे फीचर्स भी आते हैं। तो इस Aura चलने में तो काफ़ी अच्छी है। मेरे सामने थोड़े अच्छे रोड आए हैं तो मैं इसे थोड़ा सा स्पीड करके भी दिखाता हूँ आपको कि कैसी है स्पीड। अभी तक तो मैं फोर्थ गियर में ही चल रहा था, लेकिन अब इसमें मैं फाइव गियर लगाऊंगा और आपको दिखाता हूँ कि कैसी है ये। सिक्सटी की स्पीड है और एक ब्रेकर मेरे पास आया और आप देख सकते हैं कि फिफ्टी के स्पीड में मैंने ब्रेकर दिया, तो स्टेबिलिटी काफ़ी अच्छी है और मुझे केबिन में फील नहीं हुआ कि किसी ब्रेकर से मैं इसको सडनली लेके जा रहा हूँ। अभी सेवेंटी की स्पीड है और आप देख सकते हैं टायर की नॉइस बिल्कुल ही नहीं आ पा रही है और इंजन नॉइस तो बिल्कुल नहीं है। और ब्रेकिंग की बात कर लूँ तो ब्रेकिंग भी काफ़ी इसमें इम्प्रेसिव है। ए बी एस काफ़ी अच्छे से काम करते हैं जो कि मैंने आपको दिखाया। काफ़ी हैंडल भी इसमें आपको काफ़ी लाइट मिलेगा, क्विक रिस्पॉन्स है गाड़ी का। और गियर बॉक्स की रिस्पॉन्स की बात कर लूँ तो इसका भी रिस्पॉन्स काफ़ी अच्छा है। तो गाइस आप स्पीडोमीटर में आप देख पा रहे हैं कि दो हज़ार तक आर पी एम मैं नहीं जा पा रहा हूँ और गाड़ी में गियर चेंज करने का ऑप्शन मेरे को दे दिया जाता है। तो ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा हायर आर पी एम पे जाती है और कार, और बहुत ज़्यादा, तो इसके हिसाब से फ्यूल एफिशिएंसी भी काफ़ी इसकी अच्छी होगी। कभी समय मिलेगा तो अच्छे से प्रॉपर इसकी फ्यूल माइलेज टेस्ट भी करके आपको मैं बताऊंगा। फिलहाल आज तो नहीं कर सकता क्योंकि कम टाइम है मेरे पास आज इसके साथ। तो गाइस काफ़ी इजी है इसको चलाना। और बात कर लें City drive की, तो सिटी में इसको चलाना काफ़ी इजी रहेगा आपके लिए। हाईवे से सिटी में बम्पर टू बम्पर टिक में आपको इसको चलाना काफ़ी इजी रहेगा। काफ़ी कॉम्पैक्ट होने के साथ आप इसको कहीं भी लेके जा सकते हैं सिटी में। और मैं इसको थोड़ी सी ख़राब सड़कों पे भी आपको चला के मैं इसे दिखा देता हूँ। एक सौ पैंसठ इसका ग्राउंड क्लियरेंस होने के कारण आप इसको अच्छे खासे गड्ढों और ख़राब सड़कों से भी लेके जा सकते हैं। तो कहीं भी आपको ये कार निराश नहीं करेगी कि आपको ऐसा नहीं लगेगा कि यार ये यहाँ से थोड़े गड्ढे हैं तो मैं इसको यहाँ से लेके जा पाऊँगा कि नहीं जा पाऊँगा। काफ़ी बड़ा सा ब्रेकर एक आ रहा है मेरे सामने। आप देख सकते हैं कि सस्पेंशन काफ़ी अच्छे से आपको फील नहीं होने देते हैं केबिन के अंदर कि आप किसी गड्ढे से या किसी ब्रेकर से आप गुजर रहे हो।
ये सारी चीज़ें हैं Aura के बारे में। कभी टाइम मिलेगा तो बहुत ज़्यादा इसको चला के मैं बताऊंगा आपको, और हाईवे पे इसका कैसा रोड प्रेजेंस है और उस समय इंजन कैसे परफॉर्मेंस करता है, वो सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा। ये छोटा सा एक ये राइड Review था। तो गाइस ये सारी चीज़ें थी Aura के बारे में। कार आपको कैसी लगती है? कार अच्छी लगती है तो आप आ सकते हैं गोयल Hyundai पे, इसकी टेस्ट राइड ले सकते हैं। और वीडियो अगर अच्छी लगती है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब आप कर दीजिएगा। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।